अच्छा जी, MCQs-IFRS-15। MCQ number बताएं, मैंने लिखे हुए हैं।
Four five twelve
नहीं, एंड से करना शुरू करें।
thirty five.
35। An entity record revenue over time, अगर रेवेन्यू ओवर टाइम रिकॉर्ड करे, अगर entity performance does create an asset with no alternative use. पहले ऑप्शंस देख लें जरा। Page 542. Entities performance create an asset whose control will be transferred at the end of contract. देखिए ओवर टाइम में तीन बातें हमने पढ़ी थी। If customer simultaneously receives and consumes the benefit provided by the entity performance, ये बात बिल्कुल मैच कर रही है।
Yes sir.
Entity has enforceable right to payment for performance completed to date. इन दोनों बातों को मिला के भी ऑप्शन पूरी हो रही है। अब क्या करें, तीन टिक मार दें या एक टिक मारें?
एक।
एक टिक मारें। वाई? क्योंकि ये भी बात अधूरी है, ये भी बात अधूरी है, इन दोनों को मिला के पूरी बात बनेगी, लेकिन ये नहीं कि हम कोई और ऑप्शन निकाल रहे हों। ये बात पूरी है और ये बात गलत है। गलत मीन्स कि लिखी नहीं हुई ना कहीं लॉ में। ओवर टाइम तीन सूरतों में होता था ना, Customer simultaneously receive and consume या entity performance create an asset which is whose control will be transfer at end, नहीं, साथ साथ ट्रांसफर होता रहेगा।
Yes.
और कौन सा है? 30। Which of the following is true regarding a discount offered on a bundle of products? Discount आपने दिया है काफ़ी सारी प्रोडक्ट्स पर। Discount should be applied across each PO in the contract. Overall, uh, discount करें। Discount should be recorded in cost of sale. ये तो अजीब सी बात है, डिस्काउंट कॉस्ट ऑफ सेल में रिकॉर्ड नहीं होता, डिस्काउंट सेल को कम कर देता है,
कौन सा तो कौन सा?
डिस्काउंट सेल को कम कर देता है। डिस्काउंट से आपको पता है ऐसे आ रहा होता था, चीज़ चार रुपए की है, पाँच रुपए की है, और डिस्काउंट होने के बाद तीन रुपए की है और साढ़े तीन रुपए की है, तो डिस्काउंट सेल को कम कर देता है, डिस्काउंट कॉस्ट ऑफ सेल में नहीं जाता। Discount should be applied to largest component, जो सबसे महंगी चीज़ है उसको डिस्काउंट डाल दें। Discount should be recorded as admin expense, नहीं। आगे
Twenty six. Twenty six.
Step 2 कौन सा था? Identify separate performance obligations. Requires the identification of separate, वो लिख दिया उसने, required the identification of separate performance obligations. This is often referred to as unbundling. इसको आमतौर पे क्या कहा जाता है? अनबंडलिंग। चलें ये लफ्ज़ भी नया हमारे लिए हो गया, अनबंडल। अनबंडल का पता क्या मतलब होता है? आप फ्राइज भी ले रहे हो, आप बर्गर भी ले रहे हो, आप बॉटल भी ले रहे हो, अब इनको अनबंडल करो तो तीन चीज़ें ले रहे हो। वैसे तो बंडल नज़र आ रहा होता है, लेकिन अनबंडल करो तो तीन चीज़ें ले रहे हो, इसलिए इसको अनबंडलिंग कहा जाता है। This is often referred to as unbundling and it is done at the start of contract. What is the key factor in this? The passing of risk and reward, the distinctiveness of good, the identification of payment, the enforceability of contract. भाईजान ये तो कॉन्ट्रैक्ट की पांच शराइत में से तीन है। डिस्टिंक्ट होना असल में इंपॉर्टेंट था, अपनी जात के एतबार से भी डिस्टिंक्ट हो और, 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 और कॉन्ट्रैक्ट के कॉन्टेक्स्ट में भी डिस्टिंक्ट हो। अगला कौन सा है? ये वो ना कॉन्ट्रैक्ट की पांच शराइत देख लीजिएगा, कॉन्ट्रैक्ट की पांच शराइत, और फिर पांच ढूंढ लीजिएगा, ये मेहनत करके ढूंढनी पड़ेंगी। पांच में कौन सी पूरी हो रही है, प्रूव्ड, आइडेंटिफाई। अगला कौन सा है?
Nineteen.
Silver limited sells a machine, एक मशीन बेच रही है और साथ बेच रही है वन ईयर की वारंटी फॉर वन लाख। तो ये क्या होता है for one lakh transaction price?
Transaction price Last
Machine and technical support. It usually sells the machine for 95, आमतौर पे मशीन बेचती है 95 की, but does not provide technical support for this machine as stand alone product, लेकिन अलग से सपोर्ट नहीं देती। वैसे अब फिर मसला आ गया ना स्टैंड अलोन सेलिंग प्राइस निकालने के लिए। वैसे आ, नहीं, डिस्टिंक्ट तो होती है, टेक्निकल सपोर्ट साथ में लाई नहीं जा सकती अनलेस के पहली दफ़ा कोई सपोर्ट दी जा रही है और वो चीज़ को करने के लिए ज़रूरी हो। ये तो वन ईयर अलग से सपोर्ट है। Other support services are offered at a markup of 50%। अब कौन सी अप्रोच लगा के if stand alone selling price is missing, तो कौन सी अप्रोच लगा के स्टैंड अलोन सेलिंग प्राइस निकल सकती है? कॉस्ट प्लस बीस हज़ार सौ पे पड़े तो हमें एक सौ पचास दे दो, बताएं
तीस तीस हज़ार तीस हज़ार।
कितना, आगे फिर खुद ही कर लेंगे आप लोग सारा। तो लिखें if stand alone price is missing we may use three approaches, cost plus approach, market assessment approach और तीसरी थी पता नहीं रेजिडुअल अप्रोच। रेजिडुअल अप्रोच।
चौबीस।
ओके, नेक्स्ट, अगला
फोर्टीन।
14। On यकम जनवरी an entity entered into a non-cancelable contract to transfer a product to customer on 31 March. Delivery कब होगी?
इकतीस मार्च।
The contract requires the customer to pay on 31 January, but customer pays on यकम मार्च। ये वही सवाल जो क्लास में किया था। कस्टमर ने पे कब किया?
यकम मार्च।
ये कैश की डेट हो गई, डिलीवरी की डेट
इकतीस मार्च।
31 मार्च। Contract requires to pay on 31 January and it is non cancelable. आप बता दें अनकंडीशनल राइट किस दिन बन गया? Contract requires to pay on, तो फिर 31 जनवरी को क्या एंट्री होगी? अब ना डिलीवरी हुई है ना cash, receivable debit, contract liability credit
sir इसमें इकतीस जनवरी।
लिखा हुआ है ना, contract requires the customer to pay 1000 in advance. अगला
ट्वेल्व।
12, determine the amount to be recorded in first year of a long term contract. 2-3 साल का कॉन्ट्रैक्ट है, उसमें आपने अमाउंट निकालनी है। ये कौन से स्टेप में पता चलेगी?
ट्रांजैक्शन तो
Determine the amount to be recorded in first year. Determine the amount to be recorded in first year. Amount सिर्फ स्टेप 5 में रिकॉर्ड की जाती है, पता नहीं किधर घूम रहे हैं आप। अमाउंट सिर्फ स्टेप 5 में रिकॉर्ड की जाती है। पहले स्टेप में कॉन्ट्रैक्ट को आइडेंटिफाई किया जाता है, दूसरे स्टेप के अंदर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशंस को आइडेंटिफाई किया जाता है, तीसरे प्राइ-, तीसरे स्टेप के अंदर टीपी को आइडेंटिफाई किया जाता है, चौथे स्टेप के अंदर टीपी को एलोकेट किया जाता है, पांचवें स्टेप में टीपी को रिकॉर्ड किया जाता है। पांचवें स्टेप का नाम ही ये है, recording revenue when a performance obligation is satisfied. Record revenue, record.
Five.
Step 5 था। अगला जी,
Five.
Cat limited sold and installed. अच्छा, इंस्टॉलेशन मैंने कहा था कुछ ना लिखा हो तो बाय डिफॉल्ट इंस्टॉलेशन सिंपल होगी, और सिंपल इंस्टॉलेशन को आप हमेशा डिस्टिंक्ट समझेंगे। Cat limited sold and installed an item of machine for 8 lakh on यकम November. Included within a price was a 2 year servicing contract. Machine installation and service.
Service.
Cat Limited sold and installed an item of machinery for 8 lakh on यकम November.
Included within a 2-year servicing contract which has a value of 240,000 and a fee for installation of 50,000.
Machine की
भाई रेजिडुअल अप्रोच लग सकती है, अब और कोई तरीका नहीं है।
Yes sir.
देखिए ना, कोई तरीका ही नहीं अवेलेबल, अब फंस गए हम। तीसरे की मशीन की निकालनी है price, at which amount recorded, P and L में क्या जाना चाहिए, पी एंड एल में क्या जाए वो तो अलग बात है। 2 ईयर सर्विसिंग कॉन्ट्रैक्ट कितने के,
दो चालीस
240 का। अब ये मैं चाहे इधर लिख दूं चाहे उधर लिख दूं, अब 240 और इंस्टॉलेशन, अब मजबूरन इसको इधर ले आए,
पाँच दस।
बैलेंसिंग 510, और फिर यही दोबारा इधर भी लाने की क्या ज़रूरत है, अब छोड़ें परे।
वही सेम आएगी।
अब पी एंड एल में क्या जाएगा, 510 पूरा जाएगा क्योंकि यकम नवंबर को मशीन डिलीवर भी हो गई है, इंस्टॉल भी हो गई है। 50 भी पूरा जाएगा और 240 डिवाइडेड बाय 24 ज़रब 2, ऐसे ही नहीं होगा,
बीस का
डिवाइड बाय 24 ज़रब 2 नहीं होगा, या और कोई तरीका बता दें, सही है, डिवाइड बाय 24 महीने ज़रब 2 महीने, या फिर 1 बाय 12,
वो समझ नहीं आएगी।
फिर ये, ये अगर 12 से डिवाइड करेंगे तो ये एक साल का आ जाएगा, इसको फिर नहीं, ये एक साल का नहीं आएगा, सॉरी, 240 को 2 से डिवाइड करेंगे तो एक साल का आ जाएगा, तो मल्टीप्लाइड बाय 2 बाय 12, तो वही बात हो गई 2/24।
मल्टीप्लाई टू बीस। बीस।
तो बेहतर है कि ये 24 महीने का है तो बताओ 2 महीने का कितना है। इन तीनों को <laughs> इन तीनों को जमा कर लेंगे, ये रेवेन्यू निकल आएगा। अगला कौन सा है?
Four.
4 is the last one. Should I come back और it's acceptable? Come back और एक्सेप्टेबल? नहीं, जवाब आपको बड़ों को देना चाहिए, बोथ एक्सेप्टेबल, जैसे मर्जी आपकी। ये ज़रा थोड़ा सा सीखें ज़रा कहीं। अच्छा, अर-, बड़ों को कहा करें, मैं तो पता नहीं। River Limited has prepared its draft financial statements for the year ended 30 September 2014। Uh, it has included the following in revenue at the amount stated below. नीचे वाली अमाउंट्स रेवेन्यू में पड़ी हुई हैं। अक्सान वो कहते हैं नीचे वाली अमाउंट्स रेवेन्यू में पड़ी हुई हैं। It has included the following in revenue at amount stated below. Which of these has been correctly included in revenue? Agency sale of 25 lakh on which you are entitled to only 10%.
Ten percent
Has been included at the amount stated below. Sale 2.5 book होनी चाहिए या 2.5 का 10%?
Two point five का टेन परसेंट।
तो ये अमाउंट गलत है। Sale of 20 million for a motor vehicle which were no longer required by RL. भाई ये रेवेन्यू नहीं है, ये तो नहीं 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 नहीं, ये सही कह रहे हो आप, कैश की अमाउंट है, लेकिन ये है फिक्स्ड एसेट की sale, vehicle which were no longer required. तो ये हमारी इनकम तो डिस्पोजल के टी अकाउंट में तो जाएगी, लेकिन ये फिक्स्ड एसेट की सेल है। तो हमारी सेल कितनी है? जीरो। इधर हमारी सेल कितनी थी? 2.5 इंटू टेन परसेंट, इधर हमारी सेल जीरो है, तो ये भी गलत सेल है। सेल ऑफ 15 मिलियन ऑन 30 सितंबर, ठीक है, साल का एंड। सेल ऑफ 15 मिलियन ऑन 30 सितंबर, 15 मिलियन की हमने सेल बुक कर दी है। The amount invoice to and receive from customer was 18 million. Customer को जो इनवॉइस की है और रिसीव हुई है वो 18 मिलियन हुई है, which include 3 million for ongoing servicing work to be done over next 2 years.
ये भी गलत है।
ये सही है,
तो थ्री का वो नहीं
टू बी डिलीवर्ड है ना, ओवर नेक्स्ट 2 इयर्स, अगले 2 सालों में सर्विस देनी है। अब 18 टोटल है, 18 में से ईयर एंड पे डिलीवरी हुई तो सर्विस को एलोकेट नहीं करना आप। ईयर एंड पे गुड्स डिलीवर हुई और ये 3 है, इस तरह ट्रांजैक्शन प्राइस बन गई, स्टैंड लोन तो दी नहीं हुई। अब 15 को कब बुक करें? आज, और बुक भी 15 ही है, सेल ऑफ 15 at a point in time book कर लिया, बाकी 3 ओवर टाइम बुक होना है, और वो ओवर टाइम अल्लाह का शुक्र है, शुक्र है बुक नहीं हुआ क्योंकि वो अगले 2 सालों में। ये सही है, हमारी सेल 15 ही है। सेल ऑफ 20 मिलियन ऑन यकम अक्टूबर 13, 20 मिलियन पे सेल बुक कर ली है यकम अक्टूबर 13 को, हमारे साल के पहले दिन, to an establish customer which who will make payment, who will make payment on 30 September, who will make payment. Sale कितने की बुक कर ली है? 20 की। Who will make payment on 30 सितंबर 15, 30 सितंबर 15 को सेल होगी, सॉरी पैसे आएंगे, तो क्रेडिट सेल है या एडवांस फ्रॉम कस्टमर है? Sale to customer Who will make payment on 30 सितंबर। तो इस टॉपिक में मैंने कहा था कैश को ढूंढना होता है। अब कैश को ढूंढ के जब उसकी पीवी निकालेंगे
बीस
तो वो 20 नहीं आएगी, वो क्या आ जाएगी? 20 into one point one raise to power minus two,
sixteen point five three.
sixteen point five. तो सेल बुक होनी चाहिए थी 16.5 पे, गलत है, 20 पे बुक की है। चलो जी वो करो अब, हाँ क्लोज करो इसको।